दोस्तों, आज कुछ मीठा खाने का मन किया तो मैंने सोचा चलो कुछ हेल्दी बना लेते हैं। तो बेटे को भी ये बहुत पसंद है और मेरे तो ये फेवरेट है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो एक कढ़ाई ली है मैंने और इसे गैस पे रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है। इसमें मैं सफ़ेद तिल डाल रही हूँ चार चम्मच और तिल को अच्छे से सेक लेना है। इसमें से चटकने की आवाज़ आती है तब तक इन्हें सेक लेना है। तो कंटिन्यूसली चलाते जाना है क्योंकि ये बहुत जल्दी सीख जाते हैं। तो ये तिल सीख चुके हैं। अभी मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल रही हूँ और साइड में रख दूँगी तिल को। अभी सेम कढ़ाई ली है मैंने और इसमें मैंने एक बाउल भर के मखाना डाला है। इसे भी ड्राई रोस्ट करना है। इन, ये भी बहुत जल्दी सीख जाते हैं तो इन्हें फटाफट चम्मच से चलाते रहना है। और ये मखाने भी हो चुके हैं। हाथ से जब हम इन्हें तोड़ेंगे ना तो ये इजीली टूट जाएंगे, इतना इन्हें सेक लेना है। तो इसे भी मैं साइड में रख दूँगी, निकाल लूँगी इन्हें भी। और अभी सेम कढ़ाई लिए, इसमें मैंने दो चम्मच, छोटी चम्मच रहती है ना, वो मैंने पानी डाल दिया है इसमें। और अभी बारीक किया हुआ एक कटोरी भर के मैंने गुड़ डाल दिया है और इसकी चाशनी बनाएंगे। तो इसे चलाते रहना है। ये देखिए अभी मैं आपको उठा के दिखा रही हूँ। अभी ये चाशनी इसकी पूरी नहीं हुई है, अच्छे से नहीं बनी है। ये धीरे धीरे चाशनी कलर चेंज करने लगी है, मतलब ज़्यादा कड़क भी नहीं हो जाए, ये ध्यान रखना है। तो इसका पता करने के लिए हम एक बाउल में पानी लेंगे और उसमें तीन चार बूंद डालेंगे। इसे हाथ से ऐसे जैसे हम ये मैं उठा रही हूँ ना वैसे उठाएंगे तो ये देखिए अभी बहुत सॉफ्ट है ये। और मैं इसे तोड़ रही हूँ तो ये खींच रही है तार के जैसी, ये टूट नहीं रही है। ये चाशनी टूटनी चाहिए, ऐसे ही हमें इसकी चाशनी बनानी है। तो देखिए ये मैं आपको दिखाते दिखाते ये और कड़क मतलब कलर इसने चेंज कर लिया है। तो अभी इसे चेक करेंगे। अभी ये इस स्टेज पे मैं गैस बंद कर दूंगी क्योंकि मुझे पता है कि चाशनी हो चुकी है। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि बाउल में ये चाशनी हो गई है और मैं इसे तोड़ रही हूँ तो इजीली टूट गई है, कट से आवाज़ आई इसकी। तो अभी ये चाशनी हो गई है तो इसमें मैं ये मखाने डाल दूँगी और इसमें चाशनी में इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जो तिल मैंने सेक के रखे थे वो इसमें डालूंगी, थोड़े से मैं बचा लूँगी एक चम्मच। और मखानों को अच्छे से इसमें तिल को और मखानों को चाशनी में अच्छे से मिक्स कर देना है, पूरी इसकी कोटिंग हो जाए गुड़ की चाशनी की। अभी इसे निकाल लूँगी एक थाली में, मैंने घी लगा के रखा था उसमें मैं ये मखाने निकाल लूँगी। ये काम बहुत फटाफट करना है, नहीं तो ये ठंडे होने के बाद हाथ से टूटेंगे भी नहीं और ये ऐसे ही जॉइंट रहेंगे। इन्हें हमें अलग अलग करना है एक एक मखाने को, तो ध्यान रहे कि हाथ नहीं जले, थोड़ा सा ठंडा हो ये, जैसे हम इसे छू सकते हैं हाथ से तभी इन्हें तोड़ना है और ज़्यादा देर भी नहीं रखना है। अगर ज़्यादा देर रखेंगे तो ये टूटेंगे नहीं, एक दूसरे से अलग नहीं होंगे। मैंने थोड़ी ज़्यादा देर हो गई थी, तोड़ते तोड़ते टाइम लग गया था। तो ये देखिए थोड़े वाइट हो गए हैं, इनकी कोटिंग निकल गई है, एक दूसरे से चिपके थे तो ये अलग अलग हो मैंने कर दिए इन्हें और ये वाइट वाइट दिखने लगे थोड़े।
मतलब चाशनी अलग हो गई इनकी तोड़ते टाइम। तो ये अभी मैं इन्हें एक डब्बे में भर के रख रही हूँ। एयर टाइट डब्बे में आप भर के रख दीजिए, जब भी चॉकलेट या मीठा खाने का मन करे तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे लगते हैं। अभी मैंने एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई ली है, उसमें एक चम्मच घी डाल के और एक कटोरी मैंने वापस गुड़ डाल दिया है इसमें। इसकी भी हमको चाशनी बनानी है। तो हमने पहले चाशनी बनाई थी, वैसी ही इसकी भी चाशनी बनानी है। अभी इसकी चाशनी हो चुकी है, मैं चेक कर चुकी थी। तो अभी इसमें मैं मुमरे डाल रही हूँ। आप क्या बोलते हैं, हम मुरमुरे बोलते हैं इन्हें। तो ये डाल रही हूँ मैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके लड्डू बना रही हूँ फ्रेंड्स, मुझे बहुत पसंद है। मैं नानी के घर जाती थी तभी बोलती थी कि नानी मुझे वो लड्डू ला के दो, तो वो ज़रूर ये ला के देती थी मार्केट से। और अभी जो तिल मैंने रखे थे वो मैं इसमें डाल रही हूँ और इसे मिक्स कर रही हूँ। अभी इसे भी ठंडा करेंगे, इतना ही ठंडा करेंगे कि हम हाथ से छू सकें। अगर ज़्यादा ठंडा कर दोगे तो आप इसके लड्डू नहीं बना पाएंगे। तो ये थोड़ा ठंडा हो चुका है। अभी मैं कढ़ाई को नीचे रख रही हूँ और हाथ पे थोड़ा सा पानी लगा रही हूँ। आप तेल या घी भी लगा सकते हैं। और मैं हाथ में थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेके और इसके लड्डू बनाऊंगी। तो ये बहुत आसानी से बन जाते हैं फ्रेंड्स। इसके लड्डू थोड़े दबा दबा के बनाने हैं। तो ये देखिए ये लड्डू बन रहे हैं। मैं एक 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 सब लड्डू बनाऊंगी। अगर ये आपको लगे कि थोड़ा कड़क होने लगा है तो कढ़ाई को आप गैस पे थोड़ी सी और गर्म कर लीजिएगा, ताकि ये चाशनी थोड़ी सी मेल्ट हो जाए और ये आप आसानी से बना सके। लेकिन ध्यान रहे कि ज़्यादा गर्म नहीं रहे, चाशनी बहुत गर्म रहती है। और ये लड्डू भी अब बन चुके हैं। ये मैं एक बाउल में निकाल रही हूँ। और ये जो हमारे मखाने हैं, इन्हें हम लोग मखाने की revadi <laughs> बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है फ्रेंड्स, अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसी ही नई नई रेसिपी के वीडियो मैं हमेशा लेके आ सकूं। रोज़ रोज़ आपके लिए नई नई रेसिपी की वीडियो लेके आऊँगी। तो कल फिर आती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।